दीपावली आने से पहले ही सुजानपुर शहर जगमगाता हुआ नजर आएगा नगरपटसर सुजानपुर ने तियोहारी सीजन शुरू होने से पहले पूरे शहर में करीब 150 नए स्ट्रीट लाइट लगाने का कारे शुरू कर दिया है आने वाले दिनों में पूरे शहर के सभी बार्डों में सार्बजनिक स्थानों पर नए स्ट्रीट लाइट जगमगाती हुई नजर आएगी शुरूआती दोर में अब तक करीब 3 दरजन लाइट फिट भी करवा दी गई है बताते चलें कि स्ट्रीट लाइट की समस्या को लेकर लगाता नगरपरशद सुजानपूर के पास शिकायतें पहुँच रही थी कुछ नई लाइटें लगाने की मांग थी तो कुछ को सही करवाने का फर्मान था नगरपरश्ट ने तमाम शिकायतों के उपर कारवाय करते हुए पुरानी लाइट्स को ठीक करवाने के साथ जहां नए स्ट्रीट लाइट्स लगनी है बहाँ पर इन्हें फिट करवाने का कारे शुरू कर दिया है नगरपरश्ट के माने तो त्योहारी सीजन शुरू होने से पहले पूरे शहर में 150 स्ट्रीट लाइट फिट करवाई जाएंगी लोगों की सुविदा के लिए मुखे रास्ते गलियों चारपशनिक स्थानों के साथ जहां इन्हें लगाने के जरूरत होगी इन्हें बहाँ प से फैस्टिवल सीजन शुरू होने से पहले ही पूरे शहर को नए स्ट्रीट लाइट से जगमक कर दिया जाएगा इसके साथ ही उन्हें बताय कि विकास कारें को लेकर नगरपरश्ट का नंबर है दो दरजन के करिब शहर के सभी अलग अलग भागों में विकास कारें अबंडित कर दिये गए हैं और जो एक दरजन कारें रह गए हैं उन्हें भी शीग्र अबंडित कर दिया जाएगा